बस की यात्रा हम पाँच मित्रों ने तै किया कि शाम चार बजे की बस से चलें पन्ना से इस कम्पनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है जो जबलपूर की ट्रेन मिला देती है सुबा घर पहुँच जाएंगे हम में से दो को सुबा काम पर हाजिर होना था इसलिए वापस को यही रास्ता अपनाना जरूरी था लोगों ने सलाह दे कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाक्यन है बस को देखा तो श्रद्धा उमड पड़ी खूब वयो व्रिद्ध थी सदियों के अनुभव के निशान लिये हुई थी लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाहते कि व्रिद्धा वस्ता में इसे कश्ट होगा यह बस पूजा के योग्य थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे हमने उनसे पूछा यह बस चलती भी है वह बोला चलती क्यों नहीं है जी अभी चलेगी हमने कहा वही तो हम देखना चाहते है अपने आप चलती है यहा हाँ जी और कैसे चलेगी गजब हो गया ऐसी बस अपने आप चलती है हम आगा पीछा करने लगे डॉक्टर मित्र ने कहा दरुमत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से ज्यादा विश्वसनीय है हमें बेटों की तरह प्यार से कोद में लेकर चलेगी हम बेट गए जो छोड़ने आए थे वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंटिम विदा दे रहे हैं उनकी आखें कह रही थी आना जाना तो लगा ही रहता है आया है सो जाएगा राजा, रंग, फकीर आदनी को कूच करने के लिए निमित्त चाहिए इंजन सच मुझ स्टार्ट हो गया ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं काँच बहुत कम बचे थे जो बचे थे उनसे हमें बचना था हम फोरण खिड़की से दूर सरक गए इंजन चल रहा था हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है बस सच मुझ चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के आसहयोग और सविने अवग्या आंदोलनों के वक्त अवश्य जवान रही होगी उसी ट्रेनिंग मिल चुकी थी हर हिस्सा दूसरे से आसहयोग कर रहा था पूरी बस सविने अवग्या आंदोलन के दौर सी गुजर रही थी सीट का बोडी से आसहयोग चल रहा था कभी लगता सीट बोडी को छोड़कर आगे निकल गई है कभी लगता सीट को छोड़कर बोडी आगे भागी जा रही है आट दस मील चलनी पर सारे भेदभाव मिट गए यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है